Hello students, welcome to my channel. सभी छात्र छात्राओं को बोर्ड परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अभी drawing का पेपर होना बाकी है, तो हम लोग drawing से संबंधित एक तैयारी करते हैं कि हमें पेपर देने जाने से पूर्व हमारे पास क्या-क्या तैयारी होनी चाहिए, क्या-क्या सामान होना चाहिए। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो चलो देखते हैं कि सबसे पहले हम लोग स्मृति चित्रण जब करते हैं तो हमारे पास कौन सी पेंसिल्स और क्या-क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले तो एक एच बी पेंसिल होनी चाहिए हमारे पास, जिससे हम ड्रॉ करेंगे। उसके बाद शेडिंग करने के लिए हमारे पास सिक्स बी पेंसिल होनी चाहिए और एक फोर बी पेंसिल भी साथ में रखते हैं। इसके अलावा अच्छी क्वालिटी का इरेज़र हो, मेरे पास अप्सरा का है, और एक अच्छी क्वालिटी का शार्पनर होना चाहिए। इसके बाद हम शेडिंग को बराबर करने के लिए कुछ छोटी जगहों में जब शेडिंग को मिक्स करते हैं तो ईयरबड्स रखते हैं अपने पास और कॉटन भी रखते हैं। इसके अलावा मेरे पास एक ब्रश भी है, आप लोगों के पास अगर है तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये ब्रश है, इसमें इरेज़र भी है और ब्रश भी है, तो हम अपने चित्र को इस तरह से साफ भी कर सकते हैं। अगर ये नहीं है ब्रश तो ये काम हम अपनी कॉटन से भी कर सकते हैं। अगर हम हाथ से साफ करते हैं तो हमारा चित्र गंदा हो जाता है, इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो ये साधन तो हमारा स्मृति चित्रण का हो गया। इसके अलावा हम जब painting वाला पोर्शन करते हैं, यानी आलेखन वाला, अब देखते हैं कि हमें आलेखन वाला पोर्शन करने के लिए किस-किस चीज़ की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले हमें कलर्स की ज़रूरत होती है। कलर्स हम कैमल के यूज़ करते हैं, अच्छी क्वालिटी होती है और हमारी drawing अच्छी लगती है। पोस्ट वाइट कलर हमेशा बॉटल में लेना चाहिए। इसके बाद हमारे पास एक पैलेट होनी चाहिए। पैलेट में अगर हमारे पास पहले से कलर किए रखे हुए हैं तो कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम इनको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक बॉटल में हमें पानी रखना चाहिए ज़्यादा, और एक इस तरह की कोई बाउल ले सकते हैं जिसमें हम बार-बार पानी निकाल के उसको इस्तेमाल करें। अगर गंदा हो जाता है तो पानी को चेंज करना चाहिए। painting करने के लिए कुछ ब्रशेज़ होने चाहिए। इसमें अगर फ्लैट ब्रश आप यूज़ करते हैं वॉश करने के लिए तो एक फाइव या सिक्स, सिक्स नंबर का, एट नंबर का एक फ्लैट ब्रश हो सकता है। इसके अलावा डिज़ाइन को कलर करने के लिए चार नंबर और तीन नंबर के ब्रश रखते हैं और फिर लास्ट में किनारे, डिज़ाइन के किनारे बनाने के लिए, शेड करने के लिए एक नंबर के और ज़ीरो नंबर के ब्रश भी रखते हैं। ये साधन हमारे पास drawing का पेपर देने जाने से पूर्व होना चाहिए। अपनी डिज़ाइन को पूरा कंप्लीट करने के बाद हमें आउटलाइन ज़रूर बनानी चाहिए। इससे हमारा आकार बिल्कुल ठीक दिखाई देता है और हमारा चित्र ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है। पहले हमने लाइट कलर से किया है, फिर डार्क कलर से किया है और इसके बाद हमने गोल्डन कलर से किया है। आप चाहें तो इसको वाइट कलर से कर सकते हैं या कोई और कलर से भी कर सकते हैं। डिज़ाइन में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, हम फ्री होते हैं किसी भी तरह के कलर लगाने के लिए। इसी तरह से अगर हम स्मृति चित्रण का प्रश्न कर रहे हैं और हमें सुराही और ग्लास बनाने को आया है तो हमें अनुपात का भी ध्यान रखना चाहिए। सुराही इतनी बड़ी अगर हमने बनाई है तो ग्लास को हम छोटा सा बनाएंगे। ऐसा ना हो कि ग्लास भी इतना बड़ा बना दिया तो देखने में अनुपात सही ना लगे। इन सब बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। high school में केवल एक ही पेपर होता है चित्रकला का, चित्रकला केवल कर। इसमें तीन खंड होते हैं। पहला खंड अनिवार्य होता है, पहला खंड क अनिवार्य होता है, लेकिन इस खंड में भी तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। और इसमें अथवा लगा होता है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण, आलेखन और प्राविधिक कला। इन तीनों पार्ट में से हमें केवल एक करना होता है। अगर हमने प्राकृतिक दृश्य चित्रण की तैयारी की है तो हम ये करेंगे, अगर हमने आलेखन की तैयारी की है तो हम ये वाला पार्ट करेंगे, और प्राविधिक कला की तैयारी की है हमने तो हम ये वाला पार्ट करेंगे। लेकिन जहाँ तक हम सोचते हैं कि ज़्यादातर बच्चे आलेखन की तैयारी करते हैं, तो आलेखन वाले पार्ट को ज़्यादातर बच्चे करते हैं। तो हमें इन तीनों पार्ट में से एक पार्ट करना है आलेखन का। अब आलेखन का प्रश्न हम पढ़ते हैं। इसमें दो ही चीज़ें आती हैं आप लोगों के एग्ज़ाम में, या तो वृत्त में आती है डिज़ाइन बनाने को, वृत्त में मतलब गोला, और या फिर वर्ग और या आयत में आ, वर्ग में आ सकती है। तो वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, वो नाप यहाँ पे दिया होगा आपको। इसके अलावा किसी भारतीय पुष्प, पत्ती और कली पे आधारित होता है। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि जो भी हम डिज़ाइन बनाएंगे वो किस कपड़े के लिए उपयुक्त होनी चाहिए, कभी-कभी, और कभी-कभी नहीं होता है। इसमें जब हम अपने नंबरों का विभाजन देखते हैं तो चार तरह से नंबर विभाजित होते हैं। ये बातें हमें खास ध्यान देनी है। सबसे पहले मौलिकता, यानी मौलिकता का मतलब ये है कि हम अपने आप से कोई डिज़ाइन बनाएंगे। उसके बाद होता है संयोजन। संयोजन का मतलब ये है कि एक उदाहरण बताते हैं हम कि हमने कमल का फूल बनाया है अगर, तो हमें पत्तियां और कली भी कमल के फूल की ही बनानी चाहिए। ऐसा ना हो कि हमने कमल का फूल बनाया है और पत्तियां सूरजमुखी की बना दी। संयोजन, और हम उसको संयोजित किस तरह से करते हैं। अच्छी तरह से हमें अपने फूल पत्ती की का निकासी दिखानी है। ऐसा ना हो कि कहीं फूल बना है और उसके पास हमने कोई ऐसी पत्ती बना दी जिसका कुछ संबंध ही नहीं समझ में आ रहा है, तो ये संयोजन होता है। इसके अलावा आजकल कभी-कभी किसी पशु या पक्षी को बनाने की बात भी पूछी जा, कही जाती है। तो अगर हमने कोई पशु पक्षी बनाया है तो हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए कि जो हमारा फूल पत्ती और कली है वो हम किस तरह से संयोजित कर रहे हैं। इसके बाद फिर हमने रंग किस तरह से लगाए हैं। रंग संगति, सहयोगी रंग संगति हो सकती है या विरोधी रंग संगति भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट में हमारा पूरा आलेखन जो है वो किस तरह का प्रभाव छोड़ता है, आकर्षित लग रहा है या आकर्षित नहीं लग रहा, उसको हम किस तरह से अच्छा कर सकते हैं। तो ये मौलिकता के पंद्रह नंबर, संयोजन के साढ़े सात नंबर, फिर उत्तम रंग संगति के पंद्रह नंबर और फिर लास्ट में हमारी डिज़ाइन किस तरह की दिख रही है, प्रभाव और आकर्षण, इसके लिए भी साढ़े सात अंक दिए जाते हैं। ये हमारा आलेखन का पहला क्वेश्चन हो गया। इन, ये विशेष ध्यान रखिएगा, तीनों पार्ट में से केवल एक करना है। और जहाँ तक मैं सोचती हूँ कि आलेखन वाला भाग ही ज़्यादातर बच्चे करेंगे, तो इस पे विशेष ध्यान दें। इस तरह से हमारा आलेखन वाला पार्ट जो है वो 45 नंबर का हो गया। इसके बाद आता है खंड खा। खंड खा सभी को करना होता है। इसमें स्मृति चित्रण होती है। स्मृति चित्रण में दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट में दैनिक जीवन में प्रयोग होने वाली वस्तुएं होती हैं और दूसरे पार्ट में हमारी फल या सब्जियां होती हैं। तो दोनों पार्ट में से, दोनों क्वेश्चंस में से एक एक पार्ट, एक एक क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करना होता है। इसमें भी ध्यान रखने वाली बात है कि हमारा चित्र जो है वो पंद्रह सेंटीमीटर से छोटा नहीं होना चाहिए दोनों क्वेश्चंस में। और इसके अंक भी विभाजित होते हैं कि हमारी रेखाएं जो हैं प्रॉपर बनी हैं कि नहीं बनी हैं और हमने शेडिंग किस तरह से की है। तो छः और साढ़े छः नंबर से, तो साढ़े बारह नंबर का ये वाला प्रश्न और साढ़े बारह नंबर का ये वाला प्रश्न, इस तरह से टोटल पच्चीस अंक का होता है ये। ये पूरा पेपर हमारा सत्तर मार्क्स का है। पहला प्रश्न आलेखन जो है वो हमारा पैंतालीस नंबर का और ये सेकंड क्वेश्चन जो है स्मृति चित्रण का, ये 25 नंबर का। इसमें भी एक ऑप्शन है, आप स्मृति चित्रण अगर नहीं करते हैं तो भारतीय चित्रकला का प्रश्न भी कर सकते हैं। इसमें प्रश्न होते हैं और हमें इन प्रश्नों का उत्तर लिखना पड़ता है। ये क्वेश्चन भी 25 नंबर का होता है। तो ज़्यादातर बच्चे स्मृति चित्रण का पाठ करते हैं। जिसने पढ़ाई की होगी भारतीय चित्रकला के बारे में वो ये वाला पोर्शन करता है, नहीं तो ज़्यादातर स्मृति चित्रण का प्रश्न किया जाता है। तो इस तरह से हमारा चित्रकला का पेपर एक ही होता है और सत्तर मार्क्स का होता है और इसमें तीन खंड होते हैं। खंड का अनिवार्य है और खा और गा में से केवल एक करना होता है। इस तरह से टोटल दो खंड करने हैं हमें। पहले खंड में तीन पार्ट होते हैं, इन तीनों पार्ट में से एक करना है तो इसमें मान लो हमने आलेखन किया है और खंड खा और गा में से यानी स्मृति चित्रण और भारतीय चित्रकला में से एक करना है, तो इसमें से स्मृति चित्रण करा। इस तरह से हमारे दो प्रश्न हो गए। पहला प्रश्न आलेखन वाला जो 45 नंबर का है और दूसरा प्रश्न चाहे स्मृति चित्रण करें या भारतीय चित्रकला के प्रश्न लिखें, ये 25 नंबर का है। इस तरह से टोटल हमारा 70 मार्क्स का ये प्रश्न होगा। आशा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कोई समस्या है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। हर समय अवेलेबल हैं हम। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you.